अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं Exercise 10B का क्वेश्चन नंबर 2। तो मेरे पास ये Book 1 है जिसको हम d1 भी बोलते हैं और उसका ये अपडेटेड सेवन्थ एडिशन यानी न्यू एडिशन मेरे पास मौजूद है। तो इस न्यू एडिशन का ये चैप्टर नंबर 10 चल रहा है। मैंने इस चैप्टर के नेम से एक सेपरेट प्लेलिस्ट बनाई हुई है, उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है ताकि आप लोगों को इस चैप्टर से रिलेटेड तमाम सॉल्यूशंस एक ही जगह पर आसानी से इसी प्लेलिस्ट में मिल सकें। इसके अलावा आपको डिस्क्रिप्शन में मेरे सोशल अकाउंट्स के लिंक यानी मेरी फेसबुक प्रोफाइल और मेरी इंस्टाग्राम प्रोफाइल का लिंक भी मिल जाएगा। आप इन्हीं अकाउंट्स के थ्रू अपने क्वेश्चंस को, सजेशंस को मुझ तक भी पहुंचा सकते हैं। तो आइए स्टार्ट कर लेते हैं हम क्वेश्चन नंबर 2 को। तो अब आपको सामने स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर 2 की स्टेटमेंट भी लिखी हुई नजर आ रही है और नीचे पार्ट नंबर ए में जो फिगर गिवन है वो भी बनी हुई नजर आ रही है। तो हम सबसे पहले स्टेटमेंट को रीड करते हैं। तो यहाँ पे लिखा हुआ है given that A B is parallel to C D. तो ये जो सिंबल है ये हम पैरेलल को शो करने के लिए यूज करते हैं। तो यहाँ पर ये ए बी और सी डी के दरमियान है, तो आप इसको पैरेलल टू पढ़ेंगे और इससे मुराद होगा कि ए बी जो है वो पैरेलल है सी डी वाले लाइन के। अब आप नीचे पार्ट नंबर ए में जो फिगर बनी हुई है इसमें देख भी सकते हैं कि यहाँ पर एक लाइन ए बी है और यहाँ पर एक लाइन सी डी है और इन दोनों लाइन्स के ऊपर ये एरो हेड लगा हुआ है जो कि शो कर रहे हैं कि ये दोनों लाइन्स पैरेलल हैं। और पैरेलल का मतलब होता है ऐसी लाइन्स जो आपस में एक दूसरे को टच ना करें, एक दूसरे को क्रॉस ना करें। तो अगर आप इन दोनों लाइन्स को दोनों तरफ एक्सटेंड भी कर लें, बढ़ाते भी रहें, तब भी आपको ये चीज मालूम हो जाएगी कि कभी भी एक दूसरे को टच नहीं करेंगे। इसलिए हम कहेंगे कि ये दोनों लाइंस आपस में क्या है, पैरेलल। तो पैरेलल की हम ये के लिए ये वाला सिंबल यूज करते हैं। तो ऊपर आपको ये बता दिया गया है कि ए बी वाली लाइन सी डी वाली लाइन के पैरेलल है। तो क्वेश्चन नंबर 2 के डिफरेंट पार्ट्स में जहां पर भी आपको ए बी और सी डी लाइन नजर आएंगी आपने उनको पैरेलल ही कंसिडर करना है। आगे रीड करें तो लिखा हुआ है find the values of unknowns in each of the following figures. तो आपको कहा जा रहा है कि क्वेश्चन नंबर 2 के तमाम पार्ट्स में जो डिफरेंट फिगर्स गिवन है उन तमाम फिगर्स के अंदर जो अननोन्स हैं उनकी वैल्यूज को फाइंड आउट करके आपने दिखाना है। जैसे आप ए पार्ट में देख लें कि इस फिगर के अंदर A degree, D degree, C degree, B degree, ये तमाम वैल्यूज अननोन है, इनकी वैल्यूज हमें नहीं पता, तो इन्हीं की वैल्यूज को आपने फाइंड आउट करके दिखाना है। इसी तरह बाकी पार्ट्स में भी हैं। तो आपको उम्मीद है स्टेटमेंट क्लियर होगी होगी कि आपने अननोन्स की वैल्यूज को फाइंड आउट करके दिखाना है और A B line C D line के पैरेलल है, ये आपको गिवन है। अब हम ए पार्ट को स्टार्ट करते हैं। अब देखें ए पार्ट को स्टार्ट करने के लिए आपको ट्रांसवर्सल का कंसेप्ट लाजमी आना चाहिए। अगर आपको पता है ट्रांसवर्सल किसको बोलते हैं और ट्रांसवर्सल की वजह से जो मुख्तलिफ एंगल्स बनते हैं, vertically opposite angles, corresponding angles, alternate angles, ये क्या होते हैं, तभी आपको ये क्वेश्चन अच्छे समझ आएगा। अगर आपको ये चीज़ें नहीं पता पहले आप उनको अच्छे समझ लें। मैं कोशिश करूंगा यहाँ पर हर एंगल की बिल्कुल शॉर्ट शॉर्ट डिटेल साथ ही ऐड करता रहूँ ताकि आपको क्वेश्चन अच्छे समझ आ जाए। अदरवाइज मेरी अपनी वीडियोज़ भी मौजूद हैं ट्रांसवर्सल के टॉपिक पे, और भी बहुत सी वीडियोज़ आपको मिल जाएंगी, वो आप अच्छे से समझ लें ताकि आपके लिए क्वेश्चन आसान रहे। मैं यहाँ पर शॉर्ट डिस्क्रिप्शन उसकी ऐड करूंगा। तो सबसे पहले हम ट्रांसवर्सल को समझते हैं ताकि पार्ट नंबर ए हमारे लिए आसान हो। तो ट्रांसवर्सल क्या होता है, तो उसको समझने के लिए आप दो पैरेलल लाइंस कंसीडर करें। फॉर एग्जांपल हमारे पास एक लाइन ये है और दूसरी लाइन हमारे पास फॉर एग्जांपल ये है। ये दोनों पैरेलल हैं, यानी एक दूसरे को क्रॉस नहीं कर रही, एक दूसरे को टच नहीं कर रही। और इनके नाम भी मैं ए पार्ट की तरह ही रखूंगा। मिसाल के तौर पे इस पहली लाइन का नाम रख लेता हूं ए बी और इस दूसरी लाइन का मैं नेम रख लेता हूं सी डी। तो ट्रांसवर्सल हम एक ऐसी लाइन को बोलते हैं जो कि इन दोनों पैरेलल लाइंस को क्रॉस करके गुजरे इस तरीके से। आप देखिए जो मैंने लाइन बनाई इसने इस ए बी लाइन को क्रॉस किया इस वाले पॉइंट पे और इस सी डी वाली लाइन को क्रॉस किया इस वाले पॉइंट पे। तो ये जो लाइन मैंने बनाई है इसी का नाम ट्रांसवर्सल होता है। इसी को आप क्या कहते हैं कि ये क्या है, ये आपके पास एक ट्रांसवर्सल है। अब जब ये ट्रांसवर्सल बनती है यहाँ पर इन दोनों पॉइंट्स के ऊपर डिफरेंट एंगल्स बनते हैं जो कि टोटल एट होते हैं और इन एट एंगल्स में नाम होते हैं। कुछ एंगल्स का वर्टिकली ऑपोजिट एंगल नाम होता है, कुछ का अल्टरनेट इंटीरियर होता है, कुछ का कॉरस्पॉन्डिंग। वही आपको जानने होते हैं कि कौन सा कौन सा एंगल है और कौन सा किसके इक्वल होता है। हम सबसे पहले वर्टिकली ऑपोजिट एंगल से स्टार्ट करते हैं क्योंकि हमारी सबसे पहले वही नीड है। अब याद रखिएगा वर्टिकली ऑपोजिट एंगल तब बनते हैं जब दो लाइंस एक दूसरे को इस तरह क्रॉस करती हैं। तो जो कॉमन पॉइंट होता है उसके आमने सामने बनने वाले एंगल्स जो होते हैं वो सारे के सारे वर्टिकली ऑपोजिट एंगल कहला रहे होते हैं। तो ट्रांसवर्सल के केस में भी ऐसा ही होता है। अगर आप नोटिस करें ट्रांसवर्सल एक लाइन है जो कि इस दोनों लाइंस को क्रॉस करके गुजर रही है। तो इस ट्रांसवर्सल ने पहले इस ए बी लाइन को इस पॉइंट पे क्रॉस किया जो मैंने यहां पर हाईलाइट किया हुआ है। तो जब मैं जब इस पॉइंट पे क्रॉस किया तो यहां पर वर्टिकली ऑपोजिट एंगल बनने चाहिए और वो कैसे बनेंगे कि एक एंगल यहां पर होगा और इसी कॉमन पॉइंट के दूसरी तरफ, आप इसको कॉर्नर पॉइंट भी कह सकते हैं, एक एंगल यहां पर बनेगा। इसी तरीके से एक एंगल यहां पर होगा इस कॉमन पॉइंट के और इसके एग्जैक्टली ऑपोजिट एक एंगल यहां पर होगा। ये सारे के सारे आपस में एक दूसरे के लिहाज से वर्टिकली ऑपोजिट एंगल कहलाते हैं और ये हमेशा इक्वल होते हैं। यानी अगर मैं इसका नाम एंगल वन रख दूं आपको समझाने के लिए और इसके बिल्कुल सामने वाले का एंगल टू रख दूं तो इसका मतलब ये होगा कि जो एंगल वन है और जो एंगल टू है ये आपस में इक्वल है क्योंकि ये वर्टिकली ऑपोजिट एंगल कहलाएंगे। इसी तरीके से अगर आपको समझाने के लिए मैं इसका नाम एंगल थ्री रख दूं और इसके बिल्कुल सामने वाले का एंगल फोर रख दूं तो एंगल थ्री और फोर भी क्या होंगे, वर्टिकली ऑपोजिट एंगल, और ये भी हमेशा आपस में क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। तो दो लाइंस जहां पर क्रॉस करें तो वो जो कॉमन पॉइंट होता है, कॉर्नर पॉइंट होता है, उसके आमने सामने वाले बनने एंगल्स को वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स कहते हैं और वो इक्वल होते हैं। अब आपने इसी चीज को यहां पर समझना है। तो देखिए हमारे पास भी इस फिगर में ए बी और सी डी दो पैरेलल लाइंस हैं और इधर दो ट्रांसवर्सल बनी हुई हैं, एक को रेड कलर से मैंने ड्रॉ किया, एक को ग्रीन कलर से। तो आप रेड वाली पे फोकस करें जो कि है पी क्यू। तो देखें इस ट्रांसवर्सल ने, इस एक लाइन ने पहले ए बी लाइन को क्रॉस किया इस पॉइंट के ऊपर यहां पर, और आप देखें यहां पर वर्टिकली ऑपोजिट एंगल बने हुए हैं, एक है 117 और उसके बिल्कुल सामने आप देखें ए लिखा हुआ है। तो इसी कंसेप्ट के थ्रू जो अभी मैंने आपको समझाया कि वर्टिकली ऑपोजिट एंगल हमेशा क्या होते हैं, इक्वल। तो ये जो 117 डिग्री है इसको इक्वल होना चाहिए किसके, अपने सामने वाले एंगल के, यानी ए के। तो आप यहां पर आसानी से बता सकते हैं कि भाई ए डिग्री किसके इक्वल होगा, 117 डिग्री के। तो ए की वैल्यू आ गई और रीजन क्या होगी, रीजन होगी वर्टिकली, ये वर्टिकली शॉर्ट, वर्टिकली की शॉर्ट फॉर्म होती है, डॉट ऑपोजिट, ये ऑपोजिट की शॉर्ट फॉर्म, और आगे हम लिख देंगे एंगल्स। तो ये आपने आगे रीजन भी लिख दी। और इसी चीज को आप ऐसे भी बता सकते हैं, दोनों चीजें इक्वल हो तो आप इनको डिग्री के बगैर भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं कि डिग्री डिग्री के लिहाज से इक्वल है तो नीचे लिखी हुई चीजें भी आपस में इक्वल होंगी। यानी आप इसको जस्ट ए इक्वल टू वन भी मेंशन कर सकते हैं। तो देखिए मैंने वर्टिकली ऑपोजिट एंगल का कंसेप्ट यूज करके आपको ए की वैल्यू यहां पर फाइंड आउट कर दी। अब यही वर्टिकली ऑपोजिट एंगल नीचे भी बन रहे होंगे, अभी उसको मेंशन करने की जरूरत नहीं है ताकि बहुत सारी चीजें यहां पर ना लिख दी जाए, इससे आपको कंफ्यूजन हो सकती है। तो अभी आपको मैंने वर्टिकली ऑपोजिट एंगल समझा दिया। अब अब आगे चलते हैं, आगे हम जिक्र करते हैं कॉरस्पॉन्डिंग एंगल का। अब कॉरस्पॉन्डिंग एंगल क्या होता है, तो फॉर एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल मैं इसी चीज से आपको समझाता हूं कि इधर एक एंगल बन रहा है, उसका नाम मैंने रख दिया आपकी आसानी के लिए एंगल फाइव, मिसाल के तौर पर ये एंगल फाइव है। तो कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स ऐसे एंगल्स होते हैं जो आपको ट्रांसवर्सल के सेम साइड पे नजर आएंगे। पहली पहली इनमें कैरेक्टरिस्टिक होगी सेम साइड पर होंगे। दूसरी आपको ये चीज नजर आएंगी कि इन दोनों में अंदर हर चीज एक जैसी ही होगी। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप इधर एंगल वन और एंगल फाइव को देखें, ये दोनों ऐसे एंगल्स हैं जो ट्रांसवर्सल के सेम साइड पे हैं, लेफ्ट साइड पे हैं, पहली रीजन हो गई। अब बाकी चीजें इनमें एक जैसी कैसे होंगी, आप देखें जो नीचे एंगल फाइव है ये इस सीडी वाली लाइन के ऊपर बना हुआ है और जो ऊपर एंगल वन है वो भी अपनी लाइन के ऊपर बना हुआ है। देखें दोनों में एक जैसी चीज है। दूसरा के एंगल वन भी ऊपर वाली लाइन के साथ एक पॉइंट के साथ कनेक्टेड है, इस पे जहां से ट्रांसवर्सल क्रॉस कर रही है, और एंगल फाइव भी इस पॉइंट के साथ कनेक्टेड है जहां से ये ट्रांसवर्सल सीडी वाली लाइन को क्रॉस कर रही है। तो अगर आपको ऐसे एंगल्स मिले जो ट्रांसवर्सल के सेम साइड पे हों और बाकी चीजें भी उनकी अगर आप मैच करें वो एक जैसी हो, जिस तरह अगर एंगल फाइव मैंने आपको बताया सीडी लाइन के ऊपर है तो ए बी लाइन के ऊपर भी एंगल वन है, यानी दोनों लाइंस के ऊपर है। तीसरी बात आपने नोटिस करी कि एंगल वन जो है इधर इस पॉइंट के साथ कनेक्टेड है जहां से ट्रांसवर्सल गुजर रही है, तो एंगल फाइव भी ऐसे ही पॉइंट के साथ कनेक्टेड है जहां से ट्रांसवर्सल गुजर रही है। तो ये जो सेम साइड्स पर बनने वाले एंगल है इन्हीं को हम कॉरस्पॉन्डिंग एंगल बोलते हैं, और इनमें इसी चीजें चेक करी जाती है कि अगर पहला एंगल ऊपर बना हुआ लाइन के तो उसका कॉरस्पॉन्डिंग भी इसी तरह लाइन के ऊपर होना चाहिए, ये चीज लाजमी है। तो ये जो कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स होते हैं ये भी आपस में इक्वल होते हैं, यानी एंगल वन और एंगल फाइव कॉरस्पॉन्डिंग है तो आप कहेंगे एंगल वन और एंगल फाइव क्या है आपस में इक्वल है। इस तरह और भी बहुत सारे कॉरस्पॉन्डिंग एंगल यहां पर बन रहे होते हैं वो आपस में इक्वल होंगे। जस्ट एक बता दिया ताकि बाकी आप खुद से आसानी से कर सकें। अब आप देखिए हमारी ट्रांसवर्सल में कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स कहां पर बन रहे हैं, तो उसके लिए आप सबसे पहले देखें ये जो पी क्यू वाली लाइन है, रेड वाली ट्रांसवर्सल, अगेन इसमें आप देखें 117 यहां पर लिखा हुआ है और बिल्कुल उसी साइड पर, उसी ट्रांसवर्सल के उसी साइड पर रहते हुए एक लिखा हुआ है बी डिग्री, तो दोनों एक साइड पर है। इसके अलावा 117 ऊपर वाली जो लाइन है जहां से ट्रांसवर्सल पास हो रही है उससे कनेक्टेड है, और नीचे वाला जो बी डिग्री है वो नीचे वाली जो पैरेलल लाइन है सी डी उसमें से जहां से ट्रांसवर्सल पास हो रही है उस पॉइंट के साथ कनेक्टेड है। ये बात भी में सेम हो गई। इसके अलावा आप देखिए 117 इस ए बी लाइन के ऊपर है और यहां पर जो बी डिग्री है ये भी सी डी लाइन के ऊपर है, तो सब चीजें मैच कर गई। तो इनको क्या बोलेंगे, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल, और ये भी आपस में क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। तो इसका मतलब बी डिग्री किसके इक्वल होगा, 117 डिग्री के। तो आप जस्ट यहां पे लिख दें कि बी डिग्री किसके इक्वल होगा, 117 डिग्री के, और रीजन क्या होगी, कॉरस्पॉन्डिंग, कॉरस्पॉन्डिंग की शॉर्ट फॉर्म है एंगल्स, और आगे आप बताएंगे भी कि कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स जो यहां पर बन रहे हैं वो पैरेलल लाइंस की वजह से बन रहे हैं, तो आपने इन दोनों पैरेलल लाइंस का जिक्र हमेशा करना है। तो ये कौन सी है, ए बी, और एक पैरेलल लाइन का नाम क्या है, सी डी। तो आप यहां पे लिखेंगे A B parallel to C D. आपको बता चुका हूं ये पैरेलल टू का सिंबल होता है। और यहाँ पर भी ये दोनों चीजें इक्वल है, डिग्री के बगैर भी आप इनको रिप्रेजेंट कर सकते हैं, डिग्री डिग्री के लिहाज से इक्वल है, तो नीचे लिखी हुई चीज यानी बी और 117 भी आपस में क्या है, इक्वल है। तो देखें बी की वैल्यू भी आ गई। अब सेम कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स का कंसेप्ट हमने दूसरी ट्रांसवर्सल पे भी यूज करना है, क्योंकि वहां पर भी पहले से कॉरस्पॉन्डिंग एंगल लिखे हुए हैं। अब आप इस ग्रीन वाली ट्रांसवर्सल को देखें तो इधर भी इन दोनों के एक ही साइड पे, इस ट्रांसवर्सल के एक ही साइड पे दो एंगल लिखे हुए हैं, 78 और डी एक साइड पर है, पहली चीज होगी क्लियर। दूसरी बात देखें, जो ऊपर वाला एंगल है वो उस पॉइंट के साथ कनेक्टेड है जहां से ट्रांसवर्सल पास हो रही थी, तो इधर वाला भी देखिए डी डिग्री भी उसी पॉइंट के साथ कनेक्टेड है जहां से ट्रांसवर्सल नीचे वाली लाइन में से पास हो रही है। दो चीजें पूरी हो गई। तीसरी चीज क्या है कि 78 डिग्री इस ए बी लाइन के ऊपर है, इधर भी आप देखें जो डी डिग्री है इस सी डी लाइन के ऊपर है, तो इसका मतलब पक्की बात तीनों चीजें क्लियर हो गई, ये कॉरस्पॉन्डिंग एंगल है और कॉरस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल होते हैं। तो डी डिग्री किसके इक्वल होगा, 78 डिग्री के। तो आप यहां पर लिखेंगे कि डी डिग्री किसके इक्वल है, 78 डिग्री के, और इसको भी ऊपर की तरह ऐसे लिख सकते हैं, डिग्री डिग्री के लिहाज से इक्वल है तो नीचे वाली लिखी चीजें भी आपस में इक्वल है, यानी डी 78 के इक्वल है। रीजन यहां पर आप मेंशन कर देंगे, ऊपर वाली मेंशन करनी पड़ेगी क्योंकि कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स के कंसेप्ट जो है कंसेप्ट है कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स, और यहां पर आप A B parallel to C D mention कर देंगे। तो आप इसको पूरा भी लिख सकते हैं, शॉर्ट फॉर्म में भी लिख सकते हैं, जस्ट इंडिकेट कर देंगे, काफी है। तो देखिए डी की वैल्यू भी आ गई। अब हमने एक कंसेप्ट और समझना है जिससे हमारी सारी चीजें आसान हो जाएंगी। अब हम समझते हैं अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स को कि अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स क्या होते हैं। पहले तो बात आप याद रखिए इसमें इंटीरियर का वर्ड यूज हो रहा है। जब भी हम इंटीरियर का वर्ड यूज करेंगे इससे मुराद ली जाएगी वो वाले एंगल्स जो इन दोनों पैरेलल लाइंस के दरमियान बीच में बनेंगे, अंदर बनेंगे, उन्हीं को हम इंटीरियर एंगल्स बोलेंगे। अल्टरनेट क्यों बोलेंगे वो अब मैं आपको सुनाने लगा हूं, अल्टरनेट कौन से होंगे। अब आप इस चीज को समझे, इस वाली फिगर में आप देखें कि इधर एक एंगल 2 बन रहा है जिसको मैं शेड कर रहा हूं। आप देखें ये इन दोनों पैरेलल लाइंस के इनसाइड है, अंदर है। तो इसी लाइन पे रहते हुए, यानी इसी ट्रांसवर्सल लाइन पे रहते हुए अगर आप दूसरे पॉइंट तक पहुंचे तो इसके दूसरी साइड पे एंगल 5 बन रहा है, तो ये 5 भी इन दोनों लाइंस के अंदर है। तो ये जो 2 और 5 है ना, ये आपस में अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स कहलाया करेंगे, यानी ऐसे एंगल जो ट्रांसवर्सल के आप कह लें ऑपोजिट साइड पर हो। जिस तरह एंगल 2 अगर इधर है तो इसी ट्रांसवर्सल के ऊपर रहते हुए दूसरी साइड पे एंगल 5 लिखा हुआ है, तो ये इसके लिहाज से अल्टरनेट है। और ये दोनों अलग अलग पॉइंट के साथ कनेक्टेड होंगे। ऊपर वाला ऊपर वाली लाइन में जो पॉइंट है जिससे ट्रांसवर्सल पास हुई है उससे कनेक्टेड है, और नीचे वाला नीचे वाले जो आपके पास लाइन है जिसमें से ट्रांसवर्सल पास हुई है उससे कनेक्टेड है। इसी तरीके से आप देखिए एंगल 3 है यहाँ पर, मिसाल के तौर पर ये भी इंटीरियर है क्योंकि दो पैरेलल लाइंस के दरमियान है। अब इसी ट्रांसवर्सल लाइन पे रहें तो दूसरी साइड पे ये वाला एक एंगल बनता है जो कि इसका अल्टरनेट कहलाएगा। इसका नाम मैं रख देता हूं एंगल 6। तो एंगल 3 एंगल 6 के लिहाज से अल्टरनेट इंटीरियर एंगल है और ये भी आपस में इक्वल होंगे। तो एंगल 5 एंगल 2 के इक्वल होगा, एंगल 3 एंगल 6 के इक्वल होंगे। तो प्रॉपर्टी ये है ट्रांसवर्सल में कि ट्रांसवर्सल में जो अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स बन रहे होते हैं आपके पास, इनका सम भी 180 के इक्वल होता है। यानी अगर आप एंगल 5 और एंगल 6 का सम कर लें ये भी 180 के इक्वल आएगा, इसी तरीके से आप जो सेम साइड पे एंगल्स हैं इनका सम कर लें तो भी इक्वल आएगा, यानी एंगल 3 और एंगल 5 का सम भी 180 के इक्वल आएगा, एंगल 2 और एंगल 6 का सम भी 180 के इक्वल आएगा। तो अल्टरनेट इंटीरियर एंगल होने की वजह से ये प्रॉपर्टी इनमें होल्ड करती है, ये मैंने आपको यहां पर बता दिया है। अब आप नोटिस करें हमारे पास यहां पर क्या सिनेरियो है, तो मैंने आपको यहां पर अल्टरनेट इंटीरियर एंगल की प्रॉपर्टी बता दी है, यहां पर मैं डायरेक्ट यूज करूंगा। आप नोटिस करें कि जो ए डिग्री है और जो सी डिग्री है, ये दोनों के दोनों ऐसे एंगल्स हैं जो इन दोनों पैरेलल लाइंस के इनसाइड हैं, बीच में हैं, अंदर हैं, इसलिए इनको इंटीरियर कहेंगे। और अल्टरनेट इंटीरियर एंगल की प्रॉपर्टी की मदद से इनका सम हमेशा क्या होगा, 180 के इक्वल। वो कैसे? क्योंकि अगर ये सी डिग्री है तो इसी ट्रांसवर्सल के ऊपर रहते हुए दूसरी साइड पर यहां पर इसका अल्टरनेट होना चाहिए और वो उतना ही होना चाहिए जितना ये खुद है, यानी ये सी होना चाहिए। तो आप देखें ये दोनों एक स्ट्रेट लाइन पे आ जाते हैं और स्ट्रेट लाइन पे एंगल्स का सम जो होता है 180 के इक्वल होता है। इसलिए हम इस प्रॉपर्टी को ऐसे डिफाइन कर देते हैं कि जब भी कोई ट्रांसवर्सल हो उसके अंदर जो एंगल हो वो सेम साइड पे होने चाहिए, सेम ट्रांसवर्सल के ऊपर होने चाहिए, तो उनका सम आप डायरेक्ट ही 180 के इक्वल रख सकते हैं। तो इसलिए आप सी और ए का सम डायरेक्ट 180 के इक्वल रख सकते हैं। तो हम यहाँ पे लिखेंगे कि जो सी डिग्री है उसमें अगर आप ए डिग्री प्लस कर दें तो वो किसके इक्वल आता है, 180 डिग्री के। और इसके आगे रीजन क्या होगी, अल्टरनेट, ये अल्टरनेट की शॉर्ट फॉर्म है, इंटीरियर, ये इंटीरियर की शॉर्ट फॉर्म है, एंगल्स, एंगल्स की शॉर्ट फॉर्म हो गई। और आगे आप पैरेलल लाइंस को जरूर मेंशन करें, दोनों पैरेलल लाइंस वही हैं सेम, ए बी और सी डी। तो आप यहां पे लिखेंगे A B parallel to C D, यहां तक हो गया। अब देखिए आपकी ए की वैल्यू आपके पास मौजूद है, ये ऊपर मौजूद है 117, आपने यही वैल्यू यहां पर पुट कर देनी है इस इक्वेशन में। तो सी डिग्री वैसे ही, ए डिग्री की जगह पर 117 डिग्री इक्वल टू का साइन और 180 डिग्री वैसे का वैसा ही। अभी जो 117 डिग्री यहां पर ऐड हो रहा है, जब आप इसको इक्वलिटी साइन के दूसरी तरफ मूव करेंगे तो ये वहां जाकर 180 में से क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। तो आप यहां पर लिखेंगे C degree is equal to 180 degree, ये प्लस यहां पर आके क्या हो जाएगा, माइनस 117 डिग्री। अब आप 180 डिग्री में से 117 को माइनस कर दें तो आपके पास आंसर आ जाएगा 63 डिग्री। और ये देखें सी की वैल्यू आपके पास आ चुकी है और ये दोनों चीजें इक्वल हैं, तो कंपैरिजन कर लें, डिग्री डिग्री के लिहाज से इक्वल है, तो जस्ट आप सी को इक्वल लिख सकते हैं 63 के भी, डिग्री डाले बगैर। तो सी का आंसर भी आ गया। तो सारे अननोन्स की हमने वैल्यूज को देखें फाइंड आउट कर लिया और मैंने आपको बहुत सारा कंसेप्ट इसमें बताया है, opposite angles, vertically opposite angles, alternate interior angles, corresponding angles, ये सारे अब आपने जहन में रखने हैं। अगले क्वेश्चन में मैं डायरेक्ट इनके जो है इनको यूज कर रहा हूँ, ये सारी चीज़ दोबारा से नहीं बता रहा हूँ, तो आपको अच्छे से पता होना चाहिए कौन सा एंगल कौन सा होता है। तो यहाँ पे मैंने ए, बी, सी और डी सबकी वैल्यूज निकाल ली। अब हम स्टार्ट कर लेते हैं अपना नेक्स्ट पार्ट।
तो अब हम स्टार्ट कर लेते हैं पार्ट नंबर बी को। तो पार्ट नंबर बी में जो फिगर गिवन है वो आपको सामने स्क्रीन पर बनी हुई नजर आ रही है। आप इस फिगर में देख सकते हैं हमारे पास दो अननोन है, एक का नाम एफ है और एक का नाम ई है। एफ डिग्री और ई डिग्री अननोन है, इन्हीं की वैल्यूज को फाइंड आउट करके दिखाना है। तो यहाँ पर भी हम ट्रांसवर्सल का कंसेप्ट ही यूज करेंगे और उसी कंसेप्ट को यूज करके ई और एफ की वैल्यू निकालेंगे। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज यह है कि आप अपनी फिगर में देखें पैरेलल लाइन्स कहाँ पर हैं और ट्रांसवर्सल्स कितने गिवन है। तो अगर आप यहाँ पर नोटिस करें तो एक लाइन ए बी है और नीचे एक लाइन सी डी है, दोनों पैरेलल हैं। इन दोनों के ऊपर एरो हेड जो है वो लगा हुआ है, जिसका मतलब है दोनों लाइंस पैरेलल हैं। और ये आपको क्वेश्चन में भी गिवन है। पैरेलल लाइंस ऐसी लाइंस को बोलते हैं जो आपस में एक दूसरे को क्रॉस ना करें, टच ना करें। इसके अलावा ट्रांसवर्सल कहां पर है? ट्रांसवर्सल वो लाइन होती है स्ट्रेट जो इन दोनों पैरेलल लाइंस को टच कर रही हो या क्रॉस करके गुजर रही हो। तो देखिए एक ट्रांसवर्सल तो ये है ई से लेकर सी तक जो इन दोनों पैरेलल लाइंस को टच कर रही है, और इस तरह एक ट्रांसवर्सल ये है जो कि है बी से लेकर सी तक या सी से लेकर बी तक जो इन दोनों पैरेलल लाइंस को टच कर रही है। तो आपने इन दोनों ट्रांसवर्सल में से पहले किसी एक ट्रांसवर्सल को चूज कर लेना है जिसकी मदद से आप ई या एफ की वैल्यू निकाल पाए, और फिर हम आहिस्ता आहिस्ता चीजों को आगे लेके जाएंगे। अब इसको स्टार्ट करने के लिए आप पहले थोड़ी सी कंस्ट्रक्शन करेंगे। कंस्ट्रक्शन का मतलब होगा कि आप अपनी फिगर में कुछ लाइंस को एक्सटेंड करेंगे ताकि चीजों को समझना आसान हो, ऐसा ज्योमेट्री में किया जाता है। तो ये जो सीडी वाली लाइन है मैं इसको एक्सटेंड कर लेता हूं ताकि आपको समझाना भी आसान हो और आपको चीजें और इजी, इजीली और अच्छे से दिखें। तो देखिए मैंने इस लाइन को थोड़ा सा एक्सटेंड कर लिया और पहले मैं इस वाले ट्रांसवर्सल की बात करने जा रहा हूं जो सी से लेकर ई बी, सी से लेकर बी तक की आपको लाइन नजर आ रही है, जो कि नीचे वाली पैरेलल लाइन को सी पॉइंट पर और ऊपर वाली पैरेलल लाइन को बी पॉइंट पर ये लाइन टच कर रही है, इसलिए हम इसको ट्रांसवर्सल बोल रहे हैं। तो अब आप इसको भी एक्सटेंड कर लें, जैसे आप देखिए मैं इसको यहां से इधर एक्सटेंड कर लेता हूं और इसी लाइन को ऊपर इस तरह एक्सटेंड कर लेता हूं ताकि आपको क्लियर हो जाए कि ये दो पैरेलल लाइंस हैं और ये एक वो लाइन है जिसको हम ट्रांसवर्सल कहते हैं, जो कि ऊपर वाली लाइन को बी पॉइंट पर और नीचे वाली लाइन को सी पॉइंट पर टच कर रही है। तो ये एक ट्रांसवर्सल हो गया इन दो पैरेलल लाइंस के ऊपर। अब ट्रांसवर्सल के अंदर मैंने आपको एक कंसेप्ट बताया था कि ऐसे एंगल्स जो इन दोनों पैरेलल लाइंस के दरमियान में हो, अंदर हो, इंटीरियर में हो और वो एक ही ट्रांसवर्सल के ऑपोजिट साइड्स पे हों, उनको अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स बोलते हैं और वो हमेशा इक्वल होते हैं। तो आप देखें ऊपर और नीचे वाली लाइन आपस में पैरेलल है, इन दोनों पैरेलल लाइन के दरमियान पे आपको दो एंगल ऐसे नजर आ रहे हैं जो कि एक ही ट्रांसवर्सल के ऊपर हैं और ऑपोजिट साइड्स पर हैं। एक का नाम है ई और एक का नाम है 31। आप देखें ये दोनों एंगल सेम ट्रांसवर्सल पे मौजूद है और ऑपोजिट साइड्स पे हैं। ई को आप देखें तो वो इस ट्रांसवर्सल के लिहाज से लेफ्ट साइड पे है और नीचे आके आप 31 को देखें तो 31 इसी सेम ट्रांसवर्सल के राइट साइड पे है। तो ऐसे एंगल जो पैरेलल लाइंस के दरमियान हो, एक ही ट्रांसवर्सल के ऊपर बन रहे हो लेकिन ऑपोजिट साइड्स पे हो, उन्हीं को अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स कहा जाता है और वो आपस में क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। यानी ये ई डिग्री और 31 डिग्री इक्वल होंगे। और ये चीज भी याद रखिएगा, ये जो अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स होते हैं इन ये कनेक्ट किस तरह हुए होते हैं। तो देखें ये वाला एंगल भी इस पैरेलल लाइन जो ऊपर थी ए बी इसके साथ और इस ट्रांसवर्सल के साथ कनेक्टेड है। नीचे वाला एंगल भी 31 डिग्री जो है नीचे वाली पैरेलल लाइन यानी सी डी और इसी सेम ट्रांसवर्सल के साथ कनेक्टेड है। ये लाजमी आपने ख्याल रखना है और ऑपोजिट साइड्स पे है सेम ट्रांसवर्सल के ऊपर, इसलिए आप इसको अल्टरनेट इंटीरियर एंगल कहेंगे। तो आप यहां पर लिखेंगे कि जो ई डिग्री है वो तो आपके पास इक्वल हो जाएगा 31 डिग्री के। और रीजन आप क्या देंगे, अल्टरनेट, अल्टरनेट को आप लिखते हैं ALT शॉर्ट फॉर्म में, आगे इंटीरियर, ये इंटीरियर की शॉर्ट फॉर्म है, आगे एंगल्स, ये अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स हो गया। और किन दो पैरेलल लाइंस के दरमियान ये बन रहे हैं, एक है ए बी और एक है सी डी। तो आप मेंशन, मेंशन करेंगे ए बी पैरेलल टू, ये सिंबल आपको पता है पैरेलल टू के लिए यूज करते हैं, आगे सी डी और यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज कर देंगे। और अब आपको ये भी पता है कि दोनों एंगल आपस में इक्वल हैं, तो कंपैरिजन कर लें डिग्री का डिग्री के लिहाज से कि डिग्री डिग्री के लिहाज से इक्वल है, तो नीचे लिखी हुई चीजें भी आपस में इक्वल हैं, तो आप जस्ट आप इसको ई इक्वल टू 31 भी लिख सकते हैं। तो ये देखिए हमने ई की वैल्यू तो फाइंड आउट कर ली। अब हम बात करते हैं एफ की वैल्यू को। तो यहां पर भी अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स का ही कंसेप्ट यूज होगा, लेकिन अब ट्रांसवर्सल बदल गई है। अब जो ट्रांसवर्सल है वो ये ई सी वाली लाइन सेगमेंट है, ये वाली लाइन है। अब आप इसको एक्सटेंड कर लें अपनी आसानी के लिए। तो देखिए मैं अब इसको एक्सटेंड कर रहा हूं नीचे भी और ऊपर भी। तो यहां पर भी देखिए ऐसा आपको महसूस होगा कि यहां पर भी अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स ही मौजूद हैं। एक एंगल है एफ डिग्री जो इन दोनों पैरेलल लाइंस के दरमियान है, और दूसरा बात वो इस ट्रांसवर्सल के साथ कनेक्टेड भी है। अब इसी ट्रांसवर्सल पे रहते हुए इसकी दूसरी साइड पे देखें तो यहां पर ये दो एंगल मेंशन है, तो ये दोनों आपने अलग-अलग नहीं लेने बल्कि इनको मिलाकर लेना है, क्योंकि मैंने आपको अभी समझाया कि जो अल्टरनेट इंटीरियर एंगल होते हैं इनकी आप कह लें एक एंड ट्रांसवर्सल के ऊपर होना चाहिए और दूसरा एंड पैरेलल लाइन पे होना चाहिए। यानी यहां पर आप देखें ये एंगल ट्रांसवर्सल से स्टार्ट हो रहा है तो इसको आपने एंड तक लेना है जब तक ये दूसरी पैरेलल लाइन यानी जो इसके नीचे है उसके साथ कनेक्ट ना हो जाए। यानी आपको ये पूरा एंगल चाहिए होगा यहां से लेकर यहां तक। तो ये पूरा एंगल यानी 35 और 31 मिलाकर इस एफ डिग्री का अल्टरनेट बनता है, क्योंकि एफ डिग्री और ये दोनों एंगल मिलाकर एक ही ट्रांसवर्सल के ऊपर मौजूद हैं, ऑपोजिट साइड्स पर हैं और पैरेलल लाइन के अंदर भी हैं। तो इसलिए हम कहेंगे ये दोनों एंगल्स एफ डिग्री और ये दोनों मिलाकर आपस में अल्टरनेट इंटीरियर एंगल है और ये इक्वल होने चाहिए। तो आप इसलिए लिखेंगे जो एफ डिग्री है ये इक्वल होना चाहिए इन दोनों एंगल्स के सम के, क्योंकि इन दोनों को मिलाएंगे तो ये पूरा एंगल आएगा ना यहां से लेकर यहां तक। क्योंकि पूरा एंगल हमें क्यों चाहिए, क्योंकि जो अल्टरनेट इंटीरियर एंगल होते हैं उन, उन, उनका एक पॉइंट जो है आप इस पैरेलल लाइन के साथ कनेक्टेड होना चाहिए और एक पॉइंट उसी ट्रांसवर्सल के साथ कनेक्टेड होना चाहिए। तो ये तभी मुमकिन हो पाएगा जब आप 31 और 35 दोनों को ऐड करें, तभी ऐसा हो सकेगा। तो इसलिए मैंने लिखा है कि एफ डिग्री जो है वो इक्वल होगा 35 डिग्री प्लस 31 डिग्री के, और रीजन आगे सेम ही होगी, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स और किन दो लाइंस के दरमियान ये बन रहे हैं, ये बन रहे हैं ए बी और सी डी के। तो आप लिखेंगे A B parallel to C D, A B parallel to C D. अब आप इनको जस्ट सॉल्व कर लें तो यहाँ पे आ जाएगा एफ डिग्री, और 35 में 31 आपने ऐड करना है तो कितने आ जाएगा, ये हो जाएगा 66 डिग्री। और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं एफ डिग्री 66 डिग्री के इक्वल है, दोनों चीजें इक्वल है, कंपैरिजन कर लें डिग्री डिग्री के लिहाज से इक्वल है, तो एफ जो है वो 66 के इक्वल होना चाहिए। यानी आप जस्ट यूं भी लिख सकते हैं कि एफ किसके इक्वल है, 66 के, डिग्री के बगैर भी। तो देखिए हमने ई की वैल्यू भी फाइंड आउट कर ली और एफ की वैल्यू भी फाइंड आउट कर ली, और जो हमने प्रॉपर्टी यूज करी वो यूज करी अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स। तो यहां पर ये बी पार्ट फिनिश हुआ, उम्मीद है आपको ये पार्ट समझ आ गया होगा। अब चलते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट की तरफ।
तो अब हम स्टार्ट कर लेते हैं पार्ट नंबर सी को। तो पार्ट नंबर सी में जो फिगर गिवन है वो आपको सामने स्क्रीन पर बनी हुई नजर आ रही है। आप इस फिगर में देख सकते हैं जी डिग्री और एच डिग्री बेसिकली अननोन है, इन्हीं की वैल्यूज को हमने फाइंड आउट करके दिखाना है। तो अगेन हम ट्रांसवर्सल का कंसेप्ट ही यूज करेंगे और उसी कंसेप्ट की मदद से जी और एच की वैल्यू फाइंड आउट करके दिखाएंगे। तो उस कंसेप्ट को यूज करने के लिए आपको पहले पता होना चाहिए कि आपकी फिगर में पैरेलल लाइन्स कहाँ पर हैं और कितने ट्रांसवर्सल्स आपको गिवन है। तो अगर आप नोटिस करें हमारे पास यहाँ पर दो लाइन्स हैं, एक का नाम ए बी और एक का नाम सी डी। ए बी को रेड से ड्रॉ किया गया है, सी डी को ग्रीन कलर के साथ ड्रॉ किया गया है। दोनों पे एरो हेड्स भी लगे हुए हैं, जिसका मतलब ये वो दो लाइंस हैं जो कि आपस में क्या है, पैरेलल हैं, यानी आपस में एक दूसरे को टच नहीं करती। ऊपर स्टेटमेंट में भी आपको ये पहले से गिवन थी। इसके अलावा आप ट्रांसवर्सल ढूंढे तो पहला ट्रांसवर्सल तो ये है जो कि आपको यहाँ पे नजर आ रहा है इस लाइन की सूरत में कि ये एक लाइन है जो कि ए से स्टार्ट हो रही है, ये ए पॉइंट इस पहली वाली लाइन ए बी के ऊपर है। ए से स्टार्ट हुई ये लाइन, सी से पास हुई और आगे ई तक गई और ये सी पॉइंट दूसरी लाइन सी डी के ऊपर है। तो ऐसी लाइन जो आपकी इन दोनों पैरेलल लाइंस को क्रॉस करके गुजरे उसी को हम ट्रांसवर्सल बोल रहे होते हैं। तो ये ए से लेकर ई तक जो लाइन है ये बेसिकली ट्रांसवर्सल ही है इन दो पैरेलल लाइंस के ऊपर, यानी ए बी और सी डी के ऊपर। दूसरा ट्रांसवर्सल आपको यहां पर दिखेगा, यानी ये वाली लाइन जो एफ से स्टार्ट हो रही है ये एफ पॉइंट भी इस ए बी लाइन के ऊपर है और डी को टच कर रही है और डी पॉइंट दूसरी लाइन सी डी लाइन के ऊपर है। तो ये भी एक ऐसी लाइन है जो ऊपर वाली लाइन और नीचे वाली लाइन यानी दोनों पैरेलल लाइंस को टच कर रही है, तो इसको भी हम बोलेंगे ये दूसरा हमारा ट्रांसवर्सल है। तो आपको ट्रांसवर्सल भी पता चल गए और आपको पैरेलल लाइंस के बारे में पता चल गया कहां कहां पर है। अब हमने इनकी कंस्ट्रक्शन करनी है। कंस्ट्रक्शन का मतलब हम कुछ लाइंस को एक्सटेंड करेंगे ताकि एंगल्स को फाइंड आउट करना भी आसान हो और विजुअलाइज करना भी आसान हो। तो ये जो ए बी वाली लाइन है मैं इसको भी एक्सटेंड कर लेता हूँ। ये देखिए मैंने इसको इस डायरेक्शन में एक्सटेंड कर लिया और ए बी पैरेलल है सी डी वाली लाइन के जो कि ग्रीन कलर से बनी हुई है, इसको भी मैं एक्सटेंड कर लेता हूँ इस डायरेक्शन में भी और इस डायरेक्शन में भी, ये मैंने एक्सटेंड कर लिया। अब मैंने ट्रांसवर्सल चूज करना है, मैं किस ट्रांसवर्सल को पहले जो है चूज करूंगा जिसकी मदद से मैं जी या एच में से किसी एक की वैल्यू निकाल पाऊँ। तो पहले मैं इस ऊपर वाले ट्रांसवर्सल की बात कर रहा हूँ जिस जो देखें एफ से स्टार्ट हो रहा है ये वाली लाइन और डी तक जा रहा है, यानी एफ डी भी आप इसको पढ़ सकते हैं, ये पूरा एक ट्रांसवर्सल ही कहलाएगा क्योंकि ये ऊपर और नीचे दोनों पैरेलल लाइन जो उन दोनों को एफ और डी पॉइंट पर टच कर रहा है। तो मैं इसकी बात कर रहा हूं तो मैं इसी को एक्सटेंड कर लेता हूं। तो देखिए मैंने इस ट्रांसवर्सल को भी इस तरह और इधर से भी इस डायरेक्शन में एक्सटेंड कर लिया। तो अब आपके लिए चीजें समझना और आसान हो गया कि ए बी और सी डी पैरेलल लाइन है और ये एक लाइन जो उसको मैंने एफ डी भी अभी पढ़ा, ये ट्रांसवर्सल के तौर पे इन दोनों पैरेलल लाइंस को जो है दो अलग अलग पॉइंट पर टच करके गुजर रही है। अब यहां पर ट्रांसवर्सल हमें समझ आ गया। अब ट्रांसवर्सल की जो प्रॉपर्टीज होती हैं, यानी ट्रांसवर्सल से जुड़ी हुई होती हैं, कि जब भी आपके पास ट्रांसवर्सल का केस आएगा तो उसमें जो अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स होते हैं वो हमेशा आपस में इक्वल होते हैं। अब अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स कौन से होते हैं? ऐसे एंगल्स जो दोनों पैरेलल लाइंस के दरमियान इनसाइड अंदर बन रहे होते हैं और वो एक ही ट्रांसवर्सल के ऑपोजिट साइड्स पर मौजूद होते हैं, उनको हम अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स बोलते हैं और वो हमेशा आपस में इक्वल होते हैं। तो अगर आप इस लाइन के ऊपर देखें जो एफडी वाली लाइन है जिसको मैंने ट्रांसवर्सल भी बोला हुआ है, इन दोनों पैरेलल लाइंस जो हैं ए बी और सी डी के दरमियान आपको दो एंगल्स ऐसे नजर आएंगे जो इस ट्रांसवर्सल के साथ कनेक्टेड भी हैं और ऑपोजिट साइड्स पे भी हैं। एक तो है जी डिग्री और एक है 83 डिग्री। ये दोनों एंगल्स पैरेलल लाइंस के दरमियान भी हैं, इनसाइड भी हैं और सेम ट्रांसवर्सल के ऊपर रहते हुए ऑपोजिट साइड्स पर हैं। इस ट्रांसवर्सल के आप देखें राइट साइड पे अगर जी है तो इसी ट्रांसवर्सल के ऊपर रहते हुए इसके लेफ्ट साइड पे 83 है। तो ऐसे एंगल्स जो एक ही ट्रांसवर्सल के ऊपर हो, पैरेलल लाइंस के दरमियान हो, अंदर हो, इनसाइड हो और ऑपोजिट साइड्स पर भी हो उस ट्रांसवर्सल के लिहाज से, उन्हीं को अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स कहते हैं और वो हमेशा इक्वल होते हैं। तो इसका मतलब ये जी डिग्री और 83 डिग्री आपस में अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स बनते हैं और ये आपस में इक्वल होंगे, इसलिए मैं लिख दिया G degree is equal to 83 degree. आगे मैंने इस प्रॉपर्टी को मेंशन भी कर देना है शॉर्ट फॉर्म में, तो मैं लिखूंगा अल्टरनेट या अल्टरनेट की शॉर्ट फॉर्म, इंटीरियर ये इंटीरियर की शॉर्ट फॉर्म, एंगल्स या एंगल्स की शॉर्ट फॉर्म और अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स दो पैरेलल लाइंस के दरमियान बने, वो कौन से हैं, ए बी और सी डी। तो आप आगे लिख देंगे ए बी पैरेलल टू, ये पैरेलल टू का सिंबल है, सी डी और यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज। तो यहाँ पर जी डिग्री 83 डिग्री के इक्वल आ गया और इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं कि डिग्री का डिग्री के लिहाज से कंपैरिजन कर लें, डिग्री डिग्री के लिहाज से इक्वल है तो जी 83 के इक्वल होगा। आप जस्ट जी इक्वल टू 83 भी लिख सकते हैं, ये आंसर भी बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है, तो जी की वैल्यू आ गई। अब हम एच की वैल्यू को फाइंड आउट करते हैं, उसके लिए हमें डिफरेंट ट्रांसवर्सल डिस्कस करना पड़ेगा। अब यहाँ पर आप इस लाइन सेगमेंट को देखें जो कि ए से स्टार्ट हुई और यहाँ ई तक गई है, तो ये एक ऐसी लाइन है, एक ऐसी लाइन सेगमेंट है जो दोनों पैरेलल लाइन्स को क्रॉस कर रही है, तो यहाँ पर ये ट्रांसवर्सल है। तो इसको भी बेहतर बनाने के लिए मैं इस साइड से एक्सटेंड कर लेता हूँ। देखिए मैंने इसको भी एक्सटेंड कर लिया। अब यहां पर हम कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स का कंसेप्ट यूज करेंगे। मैंने आपको समझाया था कि ट्रांसवर्सल के केस में कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स भी इक्वल होते हैं। अब कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स ऐसे एंगल्स होते हैं जो ट्रांसवर्सल के सेम साइड पर भी होते हैं और बाकी भी चीजें उनमें जब आप रिलेट करेंगे वो एक जैसी होंगी। जैसे आप देखें यहां पर 69 डिग्री और एच डिग्री इस सेम ट्रांसवर्सल के एक ही साइड के ऊपर है, एक ही साइड पर है। देखें ये भी राइट साइड पर है और ये एच भी राइट साइड पर है। इसके अलावा आपने काफी चीजें देखनी है। अब देखें जो 69 डिग्री है, ये जो ऊपर लाइन है पैरेलल ए बी जो सी डी के पैरेलल थी, ये इस ए बी के नीचे बन रहा है, यानी इस ए बी लाइन के नीचे। और जो इसका कॉरस्पॉन्डिंग एंगल है एच, जिसको मैंने कहा है कि इसका कॉरस्पॉन्डिंग है ये एच, ये भी ये जो पैरेलल लाइन थी सी डी ए बी के इसके नीचे ही बन रहा है। दूसरा सेम साइड पर है, अलग वो भी एक ऊपर वाली पैरेलल लाइन के एक पॉइंट से कनेक्टेड है, ये भी नीचे वाली पैरेलल लाइन के इस पॉइंट से कनेक्टेड है। यानी ऐसे एंगल जो सेम साइड पर भी हो, और अगर आप देखें वो वाला एंगल ऊपर वाली लाइन के नीचे है तो ये भी इस ये वाला एंगल भी इस सीडी वाली लाइन के नीचे है। वो वाला एंगल जो ऊपर पैरेलल लाइन थी उसमें ए पॉइंट के साथ कनेक्टेड है, तो ये भी जो एच डिग्री है इस नीचे वाली लाइन जो कि सी डी है ए बी के पैरेलल है, सी पॉइंट के साथ कनेक्टेड है। और ये पॉइंट जो है वही पॉइंट है जिसमें से ट्रांसवर्सल पास हो रही है। तो देखिए ऊपर भी ऐसा ही है, ट्रांसवर्सल ए में से पास हो रही है, और इधर भी ऐसा ही है जो सी में से पास हो रही है। तो ऐसे एंगल आपस में कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स कहलाते हैं और ये भी आपस में इक्वल होते हैं। तो एच डिग्री किसके इक्वल होगा, 69 डिग्री के। तो आप लिखेंगे एच डिग्री है 69 डिग्री के इक्वल, और इसके साथ आप यूं भी लिख देंगे दोनों चीजें आपस में इक्वल हैं, तो आप यूं भी लिख सकते हैं डिग्री डिग्री के लिहाज से इक्वल है तो एच को जस्ट 69 भी लिख सकते हैं डिग्री के बगैर। और रीजन ऊपर वाली देंगे कि ये भी क्या है, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स और किस पैरेलल लाइंस के दरमियान है, वही same parallel lines A B और सी डी। तो आप यहाँ पे लिखेंगे A B parallel to C D. तो ये देखें हमने जी की वैल्यू भी फाइंड आउट कर ली और एच की वैल्यू भी फाइंड आउट कर ली, यही हमने फाइंड आउट करके दिखानी थी। तो उम्मीद है आपको ये पार्ट भी समझ आ गया होगा। अब करते हैं इसका नेक्स्ट पार्ट। तो अब हम स्टार्ट कर लेते हैं पार्ट नंबर डी को। तो पार्ट नंबर डी में जो फिगर गिवन है वो आपको सामने स्क्रीन पर बनी हुई नजर आ रही है। आप इस फिगर में देख सकते हैं आई डिग्री और जे डिग्री बेसिकली अननोन है, इन दोनों ही की हमने वैल्यूज को फाइंड आउट करके दिखाना है। तो इस क्वेश्चन को भी हमने ट्रांसवर्सल की मदद से ही करना है, ट्रांसवर्सल के कंसेप्ट की मदद से ही करना है। तो उसके लिए हमने देखना है कि हमारी इस फिगर में पैरेलल लाइंस कौन कौन सी हैं और कितने हमारे पास लाइंस जो है ट्रांसवर्सल का रोल यहाँ पर प्ले कर रही हैं। तो अगर आप नोटिस करें इस फिगर में कि जो ऊपर लाइन है जो कि ए से स्टार्ट हो रही है बी तक जा रही है और नीचे वाली लाइन जो सी से स्टार्ट हो रही है डी तक जा रही है, दोनों आपस में पैरेलल हैं। दोनों के ऊपर एरो हेड भी लगा हुआ है, जिसका मतलब है दोनों लाइन्स आपस में एक दूसरे को टच नहीं करेंगी, जिसकी वजह से इनको पैरेलल कहा जाएगा। और ये चीज़ आपको आपकी स्टेटमेंट में भी गिवन थी। इसके बाद अब ट्रांसवर्सल की बात कर ले तो ट्रांसवर्सल एक ऐसी लाइन को बोलते हैं जो दोनों पैरेलल लाइंस को जो आपके पास हो उन दोनों को टच करे। तो अगर आप इस लाइन को देखें जो कि एसी यानी इस ट्रायंगल की साइड के तौर पे आपको नजर आ रही है, इसको आप एसी पढ़ लें भी फिलहाल समझने के लिए। तो ये जो एसी वाली लाइन है ये ऊपर वाली लाइन और नीचे वाली लाइन यानी दोनों पैरेलल लाइन्स को टच कर रही है, इधर ए पॉइंट पर और नीचे सी पॉइंट पे। तो एक ट्रांसवर्सल तो ये हो गया। दूसरा आप देखें जो एई वाली लाइन है आपके पास, इसको आप एई वाली लाइन बोल रहे हैं, ये ट्रायंगल की एक साइड भी बन रही है क्योंकि नीचे एक ट्रायंगल भी आपको बना हुआ नजर आ रहा है, तो अभी समझने के लिए इसको एई बोल रहे हैं। तो ये जो एई वाली लाइन है ये ऊपर वाली लाइन को ए पॉइंट पर और नीचे वाली लाइन को ई पॉइंट पे टच कर रही है, यानी दोनों पैरेलल लाइन्स को टच कर रही है, तो एक ट्रांसवर्सल तो ये हो गया। तो आपको दो ट्रांसवर्सल भी मिल गए और पैरेलल लाइन्स का ही पता चल गया। अब हम कंस्ट्रक्शन करेंगे। कंस्ट्रक्शन का मतलब है कुछ लाइन्स को एक्सटेंड करेंगे ताकि एंगल्स को सॉर्ट आउट करना भी आसान हो और चीज़ों को विजुलाइज करना भी और आसान हो जाए। तो ये जो ऊपर लाइन थी ए बी, मैं इसको इस डायरेक्शन में जो है यहाँ पर एक्सटेंड कर लेता हूँ इस तरीके से, और जो नीचे लाइन है ये सी डी, मैं इसको भी इधर से इस वाली डायरेक्शन में एक्सटेंड कर लेता हूँ ताकि आपको जो है चीज़ें और अच्छे से दिखे। अब मैं पहले इस वाली लाइन को यूज़ करूंगा ए ई को, जो कि एज अ ट्रांसवर्सल ही यहाँ पर मौजूद है, क्योंकि ऊपर लाइन ए बी और नीचे लाइन सी डी दोनों पैरेलल लाइन्स को वो टच कर रही है, एक ए पॉइंट पर और एक ई पॉइंट पर। तो मैं इसको भी देखें यहाँ पर एक्सटेंड कर रहा हूँ, ये थोड़ा सा ऊपर से एक्सटेंड कर लिया और यहाँ से भी नीचे से एक्सटेंड कर लिया। तो अब आपको क्लियर पिक्चर नजर आ रही है कि ये ए बी और सी डी पैरेलल लाइन्स है और ये उन पे एक ट्रांसवर्सल है। और आपको मैं बता चुका हूं ट्रांसवर्सल के अंदर अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स इक्वल होते हैं। अब अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स कौन से एंगल्स होते हैं? ऐसे एंगल जो दोनों पैरेलल लाइन के दरमियान इनसाइड अंदर बन रहे होते हैं और सेम ट्रांसवर्सल के ऑपोजिट साइड्स पर मौजूद होते हैं। जैसे आप देखें ए बी और सी डी के दरमियान एक एंगल 60 डिग्री है और एक एंगल जे डिग्री है। ये दोनों के दोनों एंगल एक ही सेम ट्रांसवर्सल के साथ कनेक्टेड भी हैं और ऑपोजिट साइड पे भी है। इस ट्रांसवर्सल के राइट साइड पे आप देखिए 60 डिग्री लिखा हुआ है और इसी ट्रांसवर्सल पे रहते हुए इसके दूसरी साइड पे जाए नीचे तो यहाँ पर लेफ्ट साइड पे जे डिग्री लिखा हुआ है। तो ऐसे एंगल जो पैरेलल लाइंस के दरमियान हो, एक ही ट्रांसवर्सल पर हो और ऑपोजिट साइड्स पर हो, इस तरीके से जैसा मैंने आपको बताया ये अल्टरनेट इंटीरियर एंगल कहलाते हैं और ये आपस में इक्वल होते हैं। तो इसका मतलब यहाँ पर आप लिख सकते हैं कि जो जे डिग्री है वो बेसिकली इक्वल होगा 60 डिग्री के, क्योंकि ये अल्टरनेट इंटीरियर एंगल है। और आगे रीजन भी आप मेंशन करेंगे, alternate इंटीरियर एंगल्स और किन दो पैरेलल लाइंस के दरमियान है, ए बी और सी डी के, तो इसलिए आप यहाँ पे लिखेंगे A B parallel to C D. और ये दोनों चीजें आपस में इक्वल हैं, तो इसका मतलब है डिग्री को कंपैरिजन किया जा सकता है डिग्री के साथ, डिग्री डिग्री के लिहाज से इक्वल है, तो आप डिग्री के बगैर भी लिख सकते हैं कि नीचे लिखी हुई चीजें भी आपस में इक्वल होंगी, यानी जस्ट जे सिक्सटी के इक्वल भी लिखा जा सकता है। तो ये आपकी जे की वैल्यू आ गई। तो देखिए हमें इस जे की वैल्यू पता चल गई वो कितनी है, 60 डिग्री। अब देखिए आई की वैल्यू निकालना बहुत आसान है क्योंकि ये एक ट्राइंगल बन रहा है। आप इस ट्राइंगल को इस तरह पढ़ सकते हैं ए सी ई, यूं भी पढ़ सकते हैं ए ई सी, यूं भी पढ़ सकते हैं ई सी ए, इससे कोई भी इशू नहीं है। तो आपको पता है कि ट्राइंगल के अंदर टोटल तीन एंगल्स होते हैं और आपको कोई दो एंगल्स गिवन हो तो तीसरा एंगल ट्राइंगल के एंगल सम वाली प्रॉपर्टी की मदद से निकाला जा सकता है। तो देखिए एक एंगल तो 75 हमें पता ही है, जे हमने अभी फाइंड आउट कर लिया 60, तो आई निकालना मुश्किल नहीं है क्योंकि हमें पता है कि ट्राइंगल के तमाम इंटीरियर एंगल्स का सम हमेशा 180 के इक्वल होता है। तो अगर हम इन सबको सम करके 180 के इक्वल रखेंगे तो आई की वैल्यू भी आ जाएगी। तो अब मैं यही प्रॉपर्टी यूज करने लगा हूं, मैं लिखूंगा आई डिग्री, आप किसी को भी पहले या बाद में लिख सकते हैं, plus J degree plus 75 degree. देखिए मैंने तीनों ट्राइंगल के एंगल्स को यहां पर ऐड करके लिख दिए। ये किसके इक्वल होंगे, 180 के इक्वल होंगे, 180 डिग्री, 180 डिग्री के। और आगे प्रॉपर्टी लिखेंगे, इस प्रॉपर्टी का नाम होता है एंगल सम ऑफ ट्राइंगल। इस ट्राइंगल का नाम आप रख दें, यह है ए सी ई, आप किसी और तरह भी कह सकते हैं, तो ए सी ई मैं कह रहा हूं इसको, ठीक है। अब आप देखें आपके पास आई की वैल्यू तो आपने फाइंड आउट करनी है, जे की वैल्यू ऊपर गिवन है 60, यानी 60 डिग्री, तो यहां पर भी आप डिग्री का सिंबल लगा लें तो ये हो जाएगा 60 degree plus 75 degree equals to 180 degree. अब आपने क्या करना है, सबसे पहले आप देखिए 60 डिग्री और 75 डिग्री ऐड हो रहे हैं, दोनों यहाँ पर ऐड हो रहे हैं, तो आप यहाँ पर लिखेंगे I degree plus 60 plus 75 कितना होता है 135 डिग्री, और यहाँ पर 180 डिग्री वैसे का वैसे ही। अब ये 135 डिग्री यहाँ पर ऐड हो रहा है, जब आप इसको इक्वालिटी साइन के दूसरी तरफ मूव करेंगे तो ये 180 में से सब्ट्रैक्ट होगा, यानी लिखा जाएगा 180 डिग्री माइनस 135 डिग्री, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ पर अब इसको सब्ट्रैक्ट कर देना है, तो 180 में से 135 माइनस कर दें तो कितना आएगा 45 डिग्री। तो आई की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई 45 डिग्री, जिसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं कि ये दोनों चीज़ें आपस में इक्वल हैं, तो डिग्री डिग्री के लिहाज से कंपेयर कर लें इक्वल है, तो नीचे लिखी हुई चीज़ें भी आपस में इक्वल लिखी जा सकती हैं, यानी आई इक्वल है जस्ट 45 के। तो देखिए आई की वैल्यू भी हमने फाइंड आउट कर ली 45, और ऊपर जो हमारे पास था, अ, जे उसकी वैल्यू भी फाइंड आउट कर ली 60। तो उम्मीद है आपको ये तमाम पार्ट्स अच्छे से समझ आए होंगे। अब इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियोज में मिलेंगे बाकी सोल्यूशंस के साथ।